उत्यप्रदेश में लोग सभा चुनाव के बाद अब समाजवादी पार्टी अपने साथ विधायकों की सदसीतार रद करने की तयारी में ज्ट गई है यूपी विधान सभा के अग्यक्ष सतीश महाना के समक्ष जल्द ही इन विधायकों की सदसितार रद करने के लिए सपा अपील करेगी अब अगर इन साथ सीटों पर विधायकों की सदसितार रद की जाती है तो इन सीटों पर भी उपचुनाब होगा सपा के जिन विधायकों की सदसिता रद्ध होने की संभावना है उनमें मनोश पांडे, राकेश सिंग, अभै सिंग, राकेश पांडे, विनोच तुरवेदी, पूजा पाल और आशुतोस शामिल हैं दरसल सपा ने राजसभा चुनाव के समय पार्टी के खिलाव जाकर बीजेपी के समर्थन में वोट देने वाले और लोग सभा चुनाव के दौरान बीजेपी के साथ मंच पर नजर आए विधायकों के सदसिता रद्ध करने की मांग कर सकती हैं इन विधायकों के खिलाव सपा ने वीडियो और आडियो के सब्बूद जुटाए हैं। हाला कि पल्लवी पटेल की सदसता रद करने की मांग सपा करेगी या नहीं या अभी तक सपस्ट नहीं हो पाया है। वासपा के टिकट पर चुनाव जीती थी लेकिन बीते चुनाव में वह भी सपा के खिलाव चुनाव प्रचार करते हुए नजर आई थी। सपा ने अभी तक पल्लवी पटेल को लेकर अपनी रड़नीती सपस्ट नहीं की है। अगर सपा उनके खिलाव याचिका देती है तो पल्लवी पटेल की विधायकी भी रद्ध हो सकती है क्योंकि वो भी दूसरी पार्टी के मंचों पर नजर आई है। उन्होंने ओवैसी के साथ मंच साजा किया है और ऐसे में अगर सपा इन विधायकों के खिलाफ याचिका देती है तो विधान सबाद्यक्ष सतीस महाना के हाथ में फैसला होगा। लेकिन खास बात यह है कि अगर इन विधायकों की विधायकी जाती है तो फिर से चुनाव होगा जबकी इन सभी के इलाकों में बीते चुनाव के दोरान बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा था और बता अदे कि राज में नौ सीटों पर उपचुनाव होने तै हैं ब्योर रिपोर्ट दे लीडर हिंदी